दिल्ली में जो 13 से 20 नवंबर तक ऑड ईवन लागू होना था, वो फिलहाल के लिए टल गया है और दिवाली बाद इस पर फैसला लिया जाएगा। दिल्ली के प्रधानमंत्री gopal rai मेरे साथ मौजूद हैं। गोपाल जी, इस फैसले का आधार क्या है?
देखिए, फैसला लिया जब गया था तो उस समय दिल्ली में प्रदूषण का स्तर जो एक्यूआई है वो साढ़े चार सौ से ज़्यादा पहुंच चुका था। रात में बारिश के बाद हवा की जो स्थिति बदली है उसमें अब एक्यूआई तीन सौ के आसपास आ गया है। तो इसको देखते हुए प्रदूषण के स्तर में लगातार सुधार दर्ज किया जा रहा है। इसको देखते हुए सरकार ने निर्णय लिया है कि अभी तेरह तारीख से जो ऑड ईवन लागू करने का निर्णय था उसे पोस्टपोन किया जा रहा है। दिवाली के बाद प्रदूषण के स्तर की समीक्षा करेगी सरकार और फिर आगे की कार्ययोजना बनाएगी।
गोपाल जी, देश की सर्वोच्च अदालत में भी इस बात को लेकर सुनवाई थी और इस बात पर भी एक लंबी चौड़ी बहस हुई, क्या इसका कोई फायदा है, साइंटिफिक है या नहीं है, उसको लेकर के आप क्या कहेंगे?
अभी उनका रिटर्न फैसला नहीं आया है। सर्वोच्च न्यायालय के रिटर्न फैसले का सरकार इंतजार कर रही है। एक बार उसको स्टडी करेंगे और फिर पॉइंट वाइज पॉइंट अपनी कार्ययोजना बनाएंगे।
दिल्ली एनसीआर की हर छोटी बड़ी खबर जानने के लिए सब्सक्राइब करें अपना पसंदीदा channel TV9 Delhi NCR. Facebook, Twitter और इंस्टाग्राम पर हमें सर्च करें at the rate TV nine Delhi NCR पर।